लास्ट एपिजोन में हमने दिखा था कि डारेक्टर शाह गुस्टे में आकर टॉंगएन को मारते थे और इसी के साथ सिन जिफ्ट हुआ था डारेक्टर शाह के ख़र पे जहां पर से पहुच जाता गुस्टा आ रही होती क्योंकि शायोन और उसके साथ वाले लोगों ने उ जब वो आदमी जाही रहा होता है कि हम दिखते हैं एक आदमी आकर उसे मार देता है यह सब कुस्ट देखकर वो नौकर भी काफे ज़दा डर जाता है इसी के साथ सिन सिफ्ट होता है जहापर हम डारेक्टर शाह को दिखते हैं जो कि कमरे में होता है और कहता है कि किता ज़ दिया था वाइन लाने के लिए लेकिन अभी तक नहीं आया अब मैंसे कली उताऊंगा लेकिन तब ही हम दिखते हैं कि उसकी नजर टेबल में रखे हुए खाने के साथ वाइन पर जाती है जहां पर बहुत ज़्यादा वाइन थे उसको देखकर वो काफी ज़्यादा खुश ह जाता है और उसे पी भी लेता है लेकिन तब ही उसे रिलाइस होते हैं कि जो चीज उने पीए वह वाइन नहीं है और उसमें कुछ न कुछ कट पड़ा है इसलिए अब उससे स्मेल करता है और उससे गुसा आने लग जाती तब उसकी नजर अंदर पर ही एक आदमी में जा जिसका हा दिखाए दे रहा था और इसी के साथ होता है होता है जो कि बार ख़डा हुआा था इनकर है और हूप without आर इसे साथ सि Hir pixels ब zar नको दिख कंट की यह जाता है अब शायोन उससे कहती है कि तुम्हारा इत्ता से तो पेट है तब भी तुम इत्ता सब कुछ कैसे खाले दो और वो उससे कहती है कि पहुँचाता रात हो चुकी है अब हमें सो जाना चाहिए जब उसको पकड़ के ले जाए रही थी कि तब उस डॉंगयान की नजर बैट में रखे एक कुटे पर जाती है जिसको देख कर वो काफे ज़्यदा खुश हो जाता है अब यहाँ पर शायन उससे कहती है कि वो उसके पिस्तरे में क्या कर रहा है त्योंकि वो शायन का है और वो उसे अपने साथ नहीं सुला सकती है लेकिन जिस पर टॉंगयान जित करने लग जाता है तो हम देखते हैं कि शायन उससे कहती है ठीक है आज तुम्हें चोट लग उतास हो जाता है तो शायन उसे कहते ही ठीक है एक ही सर्ट पर तुम इसे मेरी कमरी के अलावा और कहीं भी नहीं ले जाओगी वैल अगर तुम्हें यह चाहिए तो तुम्हें हमीसा मेरे साथ ही रहना होगा लेकिन डॉंग यान उसकी बातों पर एंगर हो जाता है और अब श कुछ न कुछ करके वहां तक पहुशना था पच्चा था सिपायों के वज़े से वो जगा कहीं न कहीं से गेरी हुए थी अब यहां पर यांग जी सोचने रखता है कि कल रात वो पिना सोई इस मैप को बना रहा था तभी हम देखते है माँ पर शायन और उसकी भेन भी आ ज करती है यह देखकर यॉंग जी उन मैप को इदर उदर कर देता है जिस पर शायन एक चार्ट को उठाती है तो उस पर एक ड्राइंग थी जो कि बहुत पिकार सी थी जिस पर शायन कहाती कि तुमने पूरी रात पैटकर सिर्व यह ड्राइंग बनाई अब हम देखती कि यह अब भी उसी चार्ट के ऊपर थी लेकिन अब यॉंग जी उनका ध्यान बटकाने के लिए एक दूसरे चार्ट को पकरता है जिस पर एक थोड़ी बहुत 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 पहतर द्राइंग थी जिसको देखकर शायन खुस हो जाती है और अब उससी कहती है कि हम यह निडल्स लगा लगा कर जिस पर जॉंग जी को भी पहुत जाता है और अब यहाँ पर यह इन यॉंग जी से पूसती है कि तो मैं कैसा फिल हो रहा है क्या तुम इससे अपने अंदर की इन स्टैंट को फिल कर पा रहे हो तो यॉंग जी कहता है कि इससे कोल भी वरक नहीं प यह पात बार किसी को पता चली तो तो मैं काम क्यों नहीं करती हो कोई अच्छा सा डॉक्टर ही अरेंज करा तो वो मेरा ट्रीट्मेंट करतेगा जिस पर यह इन कहती है कि मैंने भी बच्पन में इसकी बहुत जाता प्रैक्टिस ले है और मुझे सब कुछ आता है और रहे इस पर हम दिखते हैं कि इनको घुसाश आती और उस नीडल को करम करके उसके पीट में घुसा देती है और इसी के साथ सीन सिफ्ट होता है जहां पर अफो तोनों की दोनों बहार आते शायों उनको देखकर क्या थी कि क्या टीट्मेंट खतम हुआ तो आप यॉंग सी को हम जिसे अपनी ही लेंग्विज नहीं आती तो आप शायों उसे समझाती है कि आप ये सब कुछ जैने दीचे मैंसे एक दिन में एक्सपर्ट बना दूंगे और वैसे भी लेंग्विज सीखने की तो बात है ना तो वो मैं तुमें अरास्तानी से सिखा दूंगे अब येन जि और जब वो दोनों की दोनों वहां से चाही रहे होते तभी येन रुकती और कहती कि हाँ मुझे एक बात यात हुई कि अभी यॉंग्जी का टीटमेंट खतम नहीं हुआ है इसलिए कल से इसका टीटमेंट शुरू हो जाएगा और अब जहाँ पर हम अगले दिन का सीन रही हो सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करने के लिए और इसलिकी साथ आज की एकसिनेशन खतम होती है इसका नेक्स अपीसोड अगले थरसे तक आज आएगा तब तक के लिए और हाँ अगर आपने अवी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो क्या कर रहे हो पैल न